राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का radhekrishnabhakti में। आज की इस वीडियो में हम कार्तिक पूर्णिमा की सरल पूजा विधि देखेंगे। कार्तिक पूर्णिमा पे गंगा स्नान दान का विशेष महत्व है। इस दिन भगवान विष्णु जी के साथ तुलसी जी की पूजा की जाती है। इस दिन गंगा दीपदान का विशेष महत्व होता है, तो आप गंगा दीपदान जरूर करें। अब देखिए, पूजा के लिए आप चौकी लगा लें। चौकी पे आप पीले रंग का वस्त्र बिछा लें। हो सके तो ये चौकी आप अपने तुलसी जी के पास ही लगाएं। अगर वहाँ पे संभव ना हो सके तो आप अपने मंदिर के पास लगा सकते हैं। तो देखिए, मैंने चौकी लगा ली है और थोड़े से तिलों का आसन देकर मैंने विष्णु भगवान और गणेश जी को विराजमान कर लिया है और मैंने यहाँ पे दीप कलश की स्थापना कर ली है। पूर्णिमा पे कलश की स्थापना करके ही पूजा करें। इसके बाद जल के छींटे लगाकर हम शुद्धिकरण कर लेंगे। अब हम गणेश जी को, विष्णु भगवान को, कलश को, फोटो में विराजमान सभी को हम चंदन से, रोली से तिलक कर देंगे। इसके बाद हम वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित करेंगे। और देखिए, अगर आपने कार्तिक स्नान किया है तो आप सत्यनारायण भगवान की कथा भी जरूर सुने, क्योंकि कार्तिक स्नान करने वालों को पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा जरूर सुननी चाहिए। इसके बाद हम फूल समर्पित कर देंगे सभी भगवान को। गणेश जी और विष्णु भगवान को हम जनेऊ समर्पित कर देंगे। जब आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन स्नान करें तो उसमें गंगा जल मिलाकर स्नान करें। इसके बाद हम भोग अर्पित कर देंगे। तो गणेश जी को हम अलग से भोग लगाएंगे और विष्णु भगवान को हम तुलसी युक्त भोग समर्पित करेंगे। और देखिए, पूर्णिमा पे आप भगवान को पंचामृत का, पंजीरी का, फलों का, इन सब का भोग जरूर से लगाएं। कोशिश करें कि पूर्णिमा पे जो प्रसाद बनाया जाता है उसका ही भोग लगाएं। इसके बाद देखिए, मैंने यहाँ पे सत्यनारायण भगवान की कथा की बुक ले ली है। इस पे हम तिलक कर देंगे और पूजा के बाद हम कथा सुन लेंगे। इसके बाद देखिए, पूजा में कुछ दक्षिणा जरूर से अर्पित करें ताकि जो भी कमी हुई हो वो पूरी हो जाए। इसके बाद हम धूप दिखा देंगे। अब हम एक लोटा जल ले लेंगे। हाथ में थोड़े से फूल या तिल लेके हम सत्यनारायण भगवान की कथा सुन लेंगे। कथा सुनने के बाद हम तिल को लोटे में डाल देंगे और थोड़े से तिल हम भगवान को अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम आरती कर लेंगे। तो हम प्रेम पूर्वक सभी भगवान की आरती कर लेंगे। आरती के बाद हम हाथ जोड़कर पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। अगर आपने कार्तिक स्नान किया है तब तो आप सत्यनारायण भगवान की कथा जरूर सुने। गंगा स्नान, गंगा दीपदान और अपने कार्तिक स्नान का उद्यापन करें।
और अगर आपने कार्तिक स्नान नहीं किया है तो फिर आप भगवान विष्णु जी की, तुलसी जी की पूजा कर लें। आप चाहे तो कथा छोड़ भी सकते हैं। शाम के समय देव दिवाली ज़रूर से मनाएं। अपने घर को दियों से सजाएं। जितना हो सके उतना भगवान के पास दीपदान करें। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल radhekrishnabhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।